हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे SA versus NED Dream11 stats plus info, यानी कि साउथ अफ्रीका और नीदरलैंड्स के बीच में जो मैच खेला जाएगा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से मैच फोर्टी, उसकी बात करेंगे। दोस्तों ये जो मैच है सुपर ट्वेल्व स्टेज का मैच ट्वेंटी एट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि साउथ अफ्रीका अगर ये मैच जीतती है वो जाएंगी नेक्स्ट राउंड में, लेकिन अगर नीदरलैंड जीतती है तो साउथ अफ्रीका बाहर हो जाएगी। Obviously South Africa starts as favourite, much better team है नीदरलैंड से, तो अगर साउथ अफ्रीका विन कर लेती है वो क्वालिफाई कर जाएगी, एज सिंपल एज दैट। हारती है तो जो भी बांग्लादेश पाकिस्तान के मैच का विनर होगा वो क्वालिफाई कर जाएगा। दोस्तों आपको बताना चाहूँगा हमारे टेलीग्राम में दो लाख बाईस हज़ार लोग जुड़ चुके हैं और हम बहुत अच्छे रिजल्ट्स रेगुलरली लेके आ रहे हैं। अगर आप नहीं जुड़े हो तो आप जुड़ सकते हो, हमारे टेलीग्राम का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है, तो आपके कमेंट में भी आपको मिल जाएगा और यहाँ पे जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। कभी भी आपसे हमारे नाम पे कोई पैसे मांगे तो उसको बिल्कुल भी ना दे, क्योंकि ऐसे करने वाले बहुत लोग हैं। चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम हम यहाँ पे आज बात करेंगे इस मैच की। मैच का वेन्यू रहेगा एडिलेड ओवल। मैंने आपको हमेशा से बताया इस पे सरफेस में बल्लेबाजी में अच्छा है, गेंदबाजी में स्पिन थोड़ा सा आ जाता है और फास्ट भी। अगर आपने लास्ट मैच देखा था उसमें स्पिन काफ़ी आया था, मैंने बताया था। Being fresh might edge to fast bowlers and batsman, ये मैंने कब लिखा था? जब फ्रेश विकेट थी। देखना होगा कि आज फ्रेश विकेट यूज़ होगी या ओल्ड सरफेस, क्योंकि जो पिछला सरफेस था वो दोस्तों तीन मैचेस के लिए यूज़ हो चुका है। आपको याद होगा इस सोडी हमने इस सरफेस पे वाइस कैप्टन किए थे, जबकि हमने पहले तीन मैच में नहीं लिए, दो विकेट लेके गए थे। एडम जैम्पा ने दो विकेट लिए थे, राशिद को भी विकेट मिला था, मुजीब को भी, स्पिनर गेम में आए थे। तो ये चीज़ आपको देखनी होगी कि यहाँ की कौन सी पिच यूज़ होगी उस पर डिपेंड करेगा। अगर फ्रेश सरफेस यूज़ हो जो कि मोस्ट लाइकली होगा तो फास्ट बॉलर्स, लेकिन अगर यूज्ड विकेट हो जाए तो स्पिनर चलेंगे। अब ये कैसे पता लगेगा वो मैं आपको टेलीग्राम पे बताऊंगा। एक मैदान पे दोस्तों काफ़ी पिच होती है और आजकल तो ड्रॉप इन पिन का ज़माना है। ड्रॉप इन पिच मतलब कि जो एडिशनल पिचेस नहीं होती, तो ये जो पिचेस होती है ये फ्रेश भी लेके आई जा सकती है। और मेरे को लगता है कि एक मैदान में स्पेशली वर्ल्ड कप के लिए काफ़ी पिचेस तो होंगी, दो से तीन तो रहनी चाहिए। हालांकि पिछली जो पिच थी वो तीन मैचेस के लिए यूज़ की गई, तो इस पर एक्सपेक्ट करूँ जो दो मैच आज के हैं शायद नहीं पे हों। अगर ऐसा नहीं होता आपको टेलीग्राम पे बताऊंगा, फिर स्पिन टू विन सिचुएशन बन जाएगी, ठीक है। फिर आपको समझना होगा स्पिनर जो कि ज़्यादा लोग ध्यान नहीं देंगे वो गेम चेंजर बन जाएंगे। अब कौन लेगा साउथ अफ्रीका के मैच में, केशव महाराज या फिर तबरेज़ शम्सी, सब पेसर्स के लिए जाएंगे क्योंकि काम उन्होंने किया, लेकिन हम लेंगे, ठीक है, ध्यान रखना। ये लॉजिक से जाएंगे तो वो काम करने चाहिए। अभी मैं बिग बैश की बात करता हूँ, दो हज़ार इक्कीस बाईस के जो मैचेस, उसमें आपने वैसे सब मैचेस देख लिए, डिसेंट स्कोरिंग हो रहा था। विकेट्स में देख लो, पहले स्टार्टिंग में फास्ट बॉलर्स आए, फिर स्पिनर्स भी रेगुलरली आए, स्पिनर्स ने लास्ट कुछ मैचेस में विकेट्स निकाले थे, ठीक है। जो यहाँ वर्ल्ड कप में मैचेस हुए आप खुद देख लो, इन दो मैचेस में तो पेसर्स ही चले, लेकिन इसमें भी स्पिनर गेम में आए, इसमें भी आए। चार ही विकेट दिख रही है क्योंकि बारह ओवर ही स्पिनर ने करवाए थे, बाकी अट्ठाईस नहीं तेरह ओवर स्पिनर ने करवाए थे, लगभग सत्ताईस ओवर फास्ट ने। तो फिर अगर दुगने ओवर से ज़्यादा डाल रहे हैं फास्ट तो विकेट भी लगभग दुगनी ही निकालेंगे। इसमें तो भाई छः स्पिन को विकेट गई थी, जबकि केवल और केवल I think fourteen over spin के हुए थे इस मैच में, तब भी आपको छब्बीस हुए थे फास्ट के, तब भी स्पिन से छः विकेट मिली थी आपको, ठीक है। ये मुझे क्यों याद है फोर्टीन ओवर स्पिन के, मैं आपको बता दूं, चार सोडी के, चार सेंटनर के, चार डॉकरेल के, दो सॉरी चार यहाँ पे डॉकरेल के नहीं थे, उनके दूसरे स्पिनर थे जो लेग स्पिनर है गैरेट डेलानी, और दो डॉकरेल के, ठीक है।
इस हिसाब से आपको बता दूं टोटल 57 में से 40 फास्ट को विकेट है। आप स्पिन की विकेट देखोगे 6 4 12 और यहाँ 0, ठीक है, 6 10 2 12 हो गए, 6 4 12 मतलब मैंने दोस्तों 2 भी ऐड कर लिया था उसमें, तो थोड़ा ज़्यादा तेज हूँ, बोलने में स्लो रह गया, ठीक है। 40 और 12 कितने हुए, 52, 5 रन आउट, 57, केवल 12 विकेट स्पिन को। कहानी आपको गलत दिख रही है क्योंकि पिछले दो मैच में स्पिन आया गेम में, ठीक है। सो हर बार नंबर्स पे रिलाई नहीं कर सकते, नंबर्स के साथ आपको लॉजिक भी पता होना चाहिए कि क्यों ऐसा हुआ। पहले दो मैच में फ्रेश सरफेस था, आज फ्रेश सरफेस हुआ, अगेन फास्ट बॉलर्स, अदरवाइज हम स्पिनर लेंगे। ये मैं आपको टेलीग्राम पे बताऊंगा। इस वेन्यू पे जो मैच हुए, राइली रसो ने 78 मारे हुए हैं, मैक्स ओ'डाउड ने 52 मारे हुए हैं, Quinton de Kock 46, Tom Cooper one match में 32। अच्छा, टॉम कूपर इस ग्राउंड पे बहुत खेले साउथ ऑस्ट्रेलिया से। साउथ ऑस्ट्रेलिया की टीम के लिए लोकली एडिलेड के ग्राउंड पे टॉम कूपर ने बहुत क्रिकेट खेली है, इसलिए वो वन डाउन पे भेजे गए थे लास्ट मैच में, ठीक है, ध्यान रखना, क्योंकि भाई इतना ऑस्ट्रेलिया में उनको खेलने का एक्सपीरियंस है, उन्होंने लास्ट मैच में वन डाउन पे उनको भेज दिया। और इस ग्राउंड पे भी टॉम कूपर खेले हुए हैं, इस पे भी आ सकते हैं। पॉल वैन मेकरन एक मैच में 3 विकेट, बेस द लीड एक मैच में 2, लोगन वैन बीक एक मैच में 2, ब्रेंडन ग्लोवर एक मैच में 2 विकेट इस ग्राउंड पे। दोस्तों यहाँ पे तो हम हेड टू हेड देखेंगे, जहाँ पे साउथ अफ्रीका ने एक मैच जीता है नेदरलैंड से, मुझे बहुत अच्छे से मैच याद है, मैं उस टाइम पे खेलता था ऑफिशियल फैंटेसी लीग, ज़्यादा लोगों को नहीं पता, वो एक फ्री फैंटेसी लीग होती थी, उसमें आपको गिफ्ट वगैरह मिलते थे। एहसान मलिक को मैं लेके चला था, इनका 1 से 2% सिलेक्शन था। मेरे फेवरेट बॉलर हैं, रिटायर हो चुके हैं, लेकिन जस्ट आपकी नॉलेज के लिए इनकी बॉलिंग देखना कभी भी मीडियम पेस से करते थे, लेकिन लाइन लेंथ इतनी पकड़ के डालते थे ना भाई, लाजवाब बॉलर थे एहसान मलिक। 5 विकेट उन्होंने निकाली थी, रोक के रख दिया था साउथ अफ्रीका को, और नेदरलैंड मैच जीतते जीतते हार गया था, गेंदे थी इनके पास लेकिन ऑल आउट हो बैठे। एबी डिविलियर्स 21, फाफ 24, खेल नहीं रहे अब। स्टेफन बाइबर्ग 51, हाशिम आमला अब है नहीं, इमरान ताहिर अब है नहीं, एहसान मलिक 5 wicket, Dale Steyn commentary box में बैठे हैं, मैच में नहीं, ठीक है। साउथ अफ्रीका के प्लेयर रोल्स अगर आप देखोगे, आपको सभी प्लेयर्स का रोल देखने को मिल रहा है। इनके लिए एक अच्छी न्यूज़ ये आ रही है, डेविड मिलर की न्यूज़ निकल के आ रही है, खेलने चाहिए। लास्ट मैच में डेविड मिलर मिस किए थे ऑफकोर्स साउथ अफ्रीका के लिए, जब पाकिस्तान के सामने मैच था, हेनरिक क्लासन आए थे, जो अच्छे प्लेयर मुझे लगते हैं, बट उन्होंने किया था मैच मिस। अगर क्लासेन खेल जाए स्टब्स की जगह तो मैं बेहतर मानूंगा, बट ये साउथ अफ्रीका चॉइस करके जा रही है, स्टब्स को एज खिला रही है वो मेन प्लेयर अपना एज फिनिशर। इनके पास दोस्तों विकल्प बहुत अच्छे है बल्लेबाजी में, नंबर 5 तक मुझे इनकी टीम स्ट्रॉन्ग लगती है, स्पेशली अगर मैं de Kock, Rilee Rossouw, David Miller और मार्करम को देखूं। देन इनकी गेंदबाजी भी अच्छी है, इनके फास्ट बॉलर्स बहुत अच्छे हैं। एक प्लेयर बहुत स्मार्ट इनके, केशव महाराज लास्ट मैच में बाहर बैठे, मैं हैरान नहीं होऊंगा अगर ये भी वापसी कर जाए, ठीक है। महाराज की वापसी क्यों नहीं चाहिए, उन्होंने एक टैक्टिकल चेंज किया था, उनको पता था कि जो पाकिस्तान की टीम है उनकी प्लेयर्स की एवरेज लगभग 45 प्लस है, ठीक है, अगेंस्ट लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, और स्ट्राइक रेट भी लगभग 145 150 ऐसा है, जबकि उनका लेफ्ट आर्म जो एक अनऑर्थोडॉक्स है यानी कि चाइना मैन शमसी, उनके जैसे प्लेयर्स के आगे उतने अच्छे नहीं मारते पाकिस्तान वाले, इसलिए यहाँ पे शमसी लास्ट मैच में आए थे, ठीक है।
टोटली एनरिक नॉटिया इनके अच्छे बॉलर रहे, दस विकेट निकाली है, इंगीडी ने सात विकेट, पार्नेल ने यहाँ पे पाँच विकेट निकाले और रबाडा ने दो। रबाडा अनलकी थे लास्ट मैच में, इनकी बॉलिंग पे बहुत कैच छूटे थे। रबाडा इस मैच में लेके चलेंगे हम, बेहतर रहेगा। वार्म अप मैच के स्टैट्स भी आप देख सकते हो, इसमें आपको सबकी जो वार्म अप की परफॉर्मेंसेज है वो दिख रही हैं, ठीक है। साउथ अफ्रीका का full stats plus info, full T twenty का रिकॉर्ड आपको दोस्तों देखने को मिल रहा है। काफ़ी अच्छा यहाँ पे आपको रिकॉर्ड देखने को मिलता है क्योंकि इनके T twenty players world class है। नेदरलैंड में ज़्यादा आपको जो रोल्स देखने को मिल रहे हैं उसमें मैक्सिमम राइट हैंडर दिखेंगे, लेफ्ट हैंडर इनका एक ओपनर ही होता है विक्रमजीत या स्टीफन माइबर्ग। सो इनके स्पिनर साउथ अफ्रीका के काम में आएंगे। मैक्स ओ'डाउड ओपनिंग पे इनके लाजवाब खिलाड़ी है, he is one of my favourites जो नेदरलैंड की टीम में, along with Bas de Leede. Experience player Stephen Myburgh का रिसेंट फॉर्म अच्छा नहीं है, बट ये ऐसे हैं जब चलने पे आते हैं बहुत अच्छा चल जाते हैं। कैसे मालूम? अगर आपको यहाँ पे ये वाला साउथ अफ्रीका का मैच देखने को मिल रहा है, स्टीफन माइबर्ग ने यहाँ पे एक टाइम पे साउथ अफ्रीका को झटका दे दिया था, 145 चेस करते करते 51 मार दिए थे 28 गेंद में। लेकिन भाई बाकी नेदरलैंड की टीम से बिल्कुल सपोर्ट नहीं आया था, अदरवाइज मैच निकाल लेती नेदरलैंड, बड़ा कर देती यहाँ पे उलटफेर, ठीक है। देन यहाँ पे एक्रामन है, इनके एक्सपीरियंस प्लेयर है, लास्ट मैच में ज़्यादा बल्लेबाजी नहीं मिली। टॉम कूपर है, इनका ऑर्डर ऊपर जा सकता है, मैं फिर बता रहा हूँ एडिलेड में टॉम कूपर को ऊपर भेजा जा सकता है। He has played a lot of cricket in Adelaide for South Australia, ठीक है। लोकल प्लेयर काउंट होते हैं बिग बैश में क्योंकि इनका one of the parent connections Australian है, ठीक है। तो रूलोफ वैन डर मर्व है, बहुत इंपॉर्टेंट। लोगन वैन भी काफ़ी अच्छे प्लेयर है, फास्ट बॉलिंग बढ़िया करते हैं, साथ में कुछ आपको बल्लेबाजी देते हैं। Then Fred Klaasen, Paul van Meekeren, Brendon Glover, इनका ओवरसीज जो टीम्स है ना उनके फास्ट बॉलर जो है सब ओवरसीज लीग में खेलने जाते हैं। फॉर एग्जांपल फ्रेड क्लासेन तो इंग्लिश टी ट्वेंटी में खेलते हैं, पॉल वैन मेकरन समरसेट से खेलते हैं, ब्रेंडन ग्लोवर भी वहाँ से खेल चुके हैं, लोगन वैन भी न्यूजीलैंड क्रिकेट में खेलते हैं, और even I am not remembering the name but ये काउंटी से भी खेल चुके हैं। If I am right शायद डर्बीशायर से, I think I am right Derbyshire से, मोस्टली दरहम से या डर्बीशायर से, वो कंफ्यूजन हो रही है, मोस्ट लाइकली डर्बीशायर। बाकी आपको बता दूं बेस the lead इनके one of the good bowlers में आते हैं, लगभग पूरे ओवर करते हैं, तीन ओवर नहीं तो चार ओवर। Then Paul van Meekeren है, इंपॉर्टेंट है, विकेट निकालते हैं, हर मैच चार ओवर डाले हैं। फ्रेड क्लासेन भी अच्छे हैं, एक दो मैच में नहीं डाले बट बॉलर अच्छे हैं। Then Brendon Glover wicket taker है, दो मैच खेले, चार विकेट है इनके पास। लोगन वैन बीक भी अच्छे बॉलर है, उतना यूजेज इनको अच्छे से नहीं मिला। सो टीम अच्छी है, स्पिनर में इनके पास रूलोफ वैन डर मर्व है, अगर रूलोफ वैन डर मर्व नहीं खेलेंगे तो हैरान मत होना, लास्ट मैच में थोड़ी सी इनका लगी थी, उनकी जगह फिर आपको शिराज अहमद भी देखने को मिल सकता है या फिर टिम प्रिंगल जो कि एक्चुअली काफ़ी अच्छी बॉलिंग करे हैं। इकोनॉमी देखो तो केवल छः की इकोनॉमी है इनकी, ठीक है। देन इनके लिए डेथ बॉलिंग कौन करता है? मोस्ट लाइकली आपको डेथ बॉलिंग बास the लीडे दिख जाएंगे, बाकी सिचुएशन पे डिपेंड करेगा। पॉल वैन मेकरन को जल्दी से वो खत्म कर देते हैं बट वो उनके मेन विकेट टेकर हैं इस वजह से। इनके भी आप देख रहे हो यहाँ पे फुल स्टैट्स प्लस इन्फो के बाद हम देख रहे हैं वार्म अप मैच के stats. In fact full stats plus info भी अब देखेंगे, ये रहे फुल स्टैट्स प्लस इन्फो, हर एक प्लेयर का full T twenty record. Colin Ackermann, Roelof van der Merwe, Tom Cooper, ये सबसे ज़्यादा टी ट्वेंटी मैचेस खेले हैं इनके लिए, और बॉलिंग में टिम वेंडर, डेन गुप्टिन, ठीक है।
बाकी यहाँ पे अब हम देखेंगे मैचअप्स। ज़्यादा मैचअप नहीं है, आपको जो मैचेस बताया एक ही हुआ है, लेकिन कुछ वर्ल्ड टी ट्वेंटी लीग के अलावा भी मैचेस रहे हैं। अच्छा एक चीज़ बता दूँ, formerly Roelof van der Merwe South Africa को रिप्रेजेंट कर चुके हैं, तो इनके जो प्लेयर्स हैं साउथ अफ्रीका को जानते होंगे काफ़ी, क्योंकि नीदरलैंड का प्लेयर जो अब है रूलोफ वैन डर मर्व, ये साउथ अफ्रीका के लिए खेल चुके हैं। क्यों? क्योंकि बहुत पहले वर्ल्ड कप हुआ था, उसमें मुझे याद है, I think if I am right 2010 या 2000, I don't remember, but उस टाइम पे एक ना एक वर्ल्ड कप में Roelof van der Merwe South Africa के लिए खेले हैं, ये कंफर्म्ड बात है, ठीक है। क्योंकि मेरे को याद है इनका डाइविंग कैच जो इन्होंने बहुत तगड़ा लिया था वर्ल्ड कप में साउथ अफ्रीका की तरफ से खेलते हुए। बाकी David Miller, Tim van der Gugten के आगे विकेट दे चुके हैं एक बारी वनडे में, बाकियों का नॉर्मल है इसलिए मैंने जिक्र नहीं किया। एक्रमैन के आगे नॉर्मल है। Wayne Parnell normal, Reeza Hendricks Fred Klaasen पे आउट है, Max O'Dowd normal, everybody is actually normal, क्योंकि ये जो जनरेशन है इसमें मैच ही नहीं हुआ। लास्ट मैच मैंने आपको ऑलरेडी दिखा दिया जो था वो यहाँ पे 2014 का था, उस टाइम पे बहुत कम प्लेयर थे जो खेले थे। ना फाफ है, ना आमला, ना एबीडी, ना ताहिर, ना एहसान मलिक, ना डेल स्टेन, स्टीफन माइबर्ग हैं, तो उनका मैंने नीचे बता दिया। लेकिन आउट भी वो जब हुए जिससे हुए वो खेल नहीं रहा होगा, है ना, तो इस वजह से मैच उसमें आपको खासा नहीं दिखा। दोस्तों अगर आप चाहो तो आप अपनी लीग्स जो है इसमें ट्वेल्थ मैन में भी ज्वाइन कर सकते हो। डिफरेंट एप्लीकेशन है, यहाँ एंट्री फीस आपको मार्केट से कम मिलेगी और कंपटीशन भी थोड़ा सा मुझे कम लगा बाकी ऐप्स के मुकाबले में, तो आप ये एप्लीकेशन को ट्राई कर सकते हो। इस एप्लीकेशन में आप क्रिप्टो की नॉलेज रखते हो तो वो भी आप खेल सकते हो। देखो मुझे क्रिप्टो का कुछ नॉलेज नहीं है तो मैं आपको उसके लिए नहीं बोलने वाला, आपके ऊपर है, अगर आपको है तो आप खेल सकते हो, क्योंकि जिसको नॉलेज है वो तो अच्छा कर सकता है। ये फीचर आपका है तो मैंने बता दिया आपको, ठीक है। अभी आप ये कॉन्टेस्ट में आप देखोगे आपको रेगुलरली फ्री कॉन्टेस्ट भी देखने को मिलेंगे, तो उसका ज्वाइन करके फ़ायदा उठाएं। लिंक दोस्तों आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल रहा है, आप ज़रूर यहाँ पे फोरकास्ट टीएम कोड से डाउनलोड कर ले ताकि आगे भी आपको फ़ायदा मिले। फोरकास्ट टीएम हमारा रेफर कोड, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक, ज़रूर कोड डालना ना भूलें, ठीक है। दोस्तों जब आप अपनी टीम क्रिएट करेंगे विकेट कीपिंग सेक्शन में आप क्विंटन डिकॉक, स्कॉट एडवर्ड्स और हेनरिक क्लासन बता यहाँ पे पाएंगे। लेकिन मेरे को लगता है यार आपको भी पता है कि विकेट कीपिंग में जो बेस्ट विकल्प है वो opener plus wicket keeper Quinton de Kock ही है, इसीलिए ज़्यादा लोग उनके साथ गए हैं। स्कॉट एडवर्ड्स जाने माने प्लेयर है, नीदरलैंड के कैप्टन है, बट फिलहाल प्रॉब्लम ये है काफ़ी नीचे बल्लेबाजी कर रहे हैं। हो सकता है लास्ट मैच है, खुद को प्रमोट करना है या यंग प्लेयर्स को भी मौका दे दें। खुद काफ़ी नीचे आ रहे हैं, बट मुझे लगता है नीदरलैंड के रिलायबल बैट्समैन में आते हैं, विकेट इजीली नहीं देते, बाकी के प्लेयर दे देते हैं। स्टिल कितना नीचे आ रहे हैं जिस वजह से मैं ले नहीं पाऊंगा, मैं क्विंटन डिकॉक के साथ जाऊंगा। बल्लेबाजी में Maxwell O'Dowd, mister consistent of the Netherland team, बहुत बढ़िया प्लेयर है। रेगुलर स्कोरिंग दोस्तों आपको दे देते हैं। कई बार आपको देखने को मिलेगा कि मैक्सवेल ओडाउड अच्छी इनिंग्स खेलते हैं और बाकी नीदरलैंड की टीम लड़खड़ा जाती है। So he is a vital cog, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है। वाइटल कॉग मतलब सबसे ज़्यादा की बल्लेबाज जो है नीदरलैंड के मैक्सवेल ओडाउड है, ठीक है। इनको लेके चलना, ओपनिंग पे आते हैं और इनके हाईएस्ट स्कोरर है। If I am right tournament में भी सेकंड हाईएस्ट स्कोरर है ये, ठीक है, ध्यान रखना पूरे टूर्नामेंट में इंक्लूडिंग क्वालिफायर्स। बाकी Rilee Rossouw is also a good player, इसमें कोई शक की बात नहीं है। इनकी पिछली पांच इनिंग्स में आपको बता दूं, पांच इनिंग्स जो लास्ट मैच को छोड़ के है, just before last match, last match को भी अगर आप देखोगे अंडर टेन गए थे, ठीक है, कुछ खास इनिंग्स नहीं थी।
मैं पिछले छः ही बता देता हूँ आपको, पिछले मैच में इनके थे सात स्कोर, उससे पिछले पाँच मैचेस में या तो ये जीरो पे आउट हुए हैं, तीन बार ही जीरो पे आउट हुए हैं इंडिया के सामने, इनमें से तीनों बार एक बार ही शतक आया और एक बार ही और शतक आया। बेसिकली इनका जो रिसेंट स्कोर रीड कर रहा है zero zero hundred plus zero hundred plus, ठीक है, कुछ ऐसा सा रीड कर रहा है, और पिछले मैच में सात। बेसिकली राइली रसो तगड़े प्लेयर हैं, चलते हैं तो बहुत चलते हैं, नहीं तो फिर जल्दी भी जा सकते हैं, जैसे इंडिया के सामने आउट हुए हैं कई बार। अर्शदीप ने ही इनका तीन बार शिकार किया, मुझे अच्छे से याद है। राइली रसो को अभी आप ले सकते हो और मैंने लिया भी है नंबर तीन के खिलाड़ी को। मार्करम को मैं फिलहाल नहीं ले रहा दोस्तों, आप लेना चाहो ले सकते हो, मैं मना नहीं करूंगा, लेकिन ये डिपेंड करेगा अगर साउथ अफ्रीका चेजिंग कर रहा है तो मैं शायद ना ही रखना चाहूँ, क्योंकि भाई आपको समझना होगा कि यहाँ पे श्योर नहीं है कितने इनको बल्लेबाजी करने का मौका मिले। लेकिन अगर यहाँ साउथ अफ्रीका की बैट फर्स्ट है तो मुझे मार्करम को लेना ही पड़ेगा, ये चीज़ आपको समझनी होगी, ठीक है। तो अभी के लिए हम वेट करते हैं। थर्ड ऑप्शन हमारे पास बल्लेबाजी में है बवूमा, जो ओपनर है, लास्ट मैच में थोड़ी फॉर्म में दिखे, नेदरलैंड के सामने स्कोरिंग नहीं किया बवूमा भैया तो सब नाराज़ हो जाएंगे आपसे, कप्तान हो आप, ठीक है। टॉम कूपर और लास्ट मैच में ना फॉर्म में आए हैं बवूमा, फील्डिंग से भी बीस कुछ पॉइंट दे गए थे, एक रन और दो catch if I am right. Tom Cooper भाई वन डाउन पे देखने को मिल सकते हैं। स्टीफन माइबर्ग है ओपनिंग पे देखने को मिलेंगे, लास्ट मैच में जो उन्होंने साउथ अफ्रीका से खेला था पचास मारा था, इफ I am right ये भी शायद साउथ अफ्रीकी बोन है, नॉट हंड्रेड परसेंट बट जितना मुझे याद है, ठीक है। या फिर इनकी एजुकेशन साउथ अफ्रीका से। नेदरलैंड और साउथ अफ्रीका और न्यूजीलैंड, इन तीनों कंट्रीज का ना काफ़ी कनेक्शन मिलेगा, क्योंकि नेदरलैंड के बहुत प्लेयर है जो डोमेस्टिक क्रिकेट या साउथ अफ्रीका या नेदरलैंड में खेलते हैं या फिर न्यूजीलैंड में खेलते हैं। तो ट्रिस्टन स्टब्स है, फिनिशिंग करेंगे इसलिए मैं नहीं ले रहा। रीजा हेंड्रिक्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे प्लेयर है लेकिन खिलाए नहीं जा रहे। विक्रमजीत सिंह और स्टेफन माइबर्ग में हो सकता है कि इस बार विक्रमजीत को यंग प्लेयर को मौका मिले या फिर वो फेयरवेल भी दे सकते हैं स्टेफन माइबर्ग को। तेजा मनुरू, तेजा निदा मनुरू अच्छे बल्लेबाज, बट प्रॉब्लम यह है कि खेलते भी हैं तो काफ़ी नीचे आते हैं, थोड़ी बहुत पार्ट टाइम गेंदबाजी भी करते हैं, बट लेने का मतलब नहीं है। मतलब आता है लेने का तो नीदरलैंड के भाई बैस द लीड he is a player जो आपको रेगुलर रन्स देते हैं, जो आपको रेगुलर विकेट्स देते हैं। नीदरलैंड के one of the top players and future of Netherland, क्योंकि एज इनके साथ है। जिन्होंने देखा हो यहाँ पे नीदरलैंड के वुमेन मैचेस, उसमें आपको एक और देखने को मिलती है बीडी लीड, वो इनकी ही बहन है, बेबिटे दे लीड है, ऐसे कुछ नाम है उनका, ऐसे कमेंटेटर्स बोलते हैं, तो मैंने भी उसी एक्सेंट में आपको बताया। बट इन्हीं की बहन है, इनके फादर भी क्रिकेटर थे, तो समझ सकते हो cricketing family and has been in good form of late. Wayne Parnell very good player again, fast bowling में बढ़िया विकेट निकाल रहे हैं, रन्स भी कर सकते हैं फाइव डाउन पे, बट वो बल्लेबाजी का इनका मौका बन नहीं रहा और उतने कंसिस्टेंट नहीं है रन्स को, मारने पे मार भी देते हैं बट बॉलिंग के लिए ज़्यादा जाने जाते हैं। Logan van Beek definitely a good important player, इनको मैं लेके चल रहा हूँ, आप चाहो ड्रॉप भी कर सकते हो, रीज़न मैं आपको बता देता हूँ। चाहे बहुत अच्छे ये बॉलर हैं, इनको ओवर उतने अच्छे सिचुएशन पे नहीं मिल रहे, सेफ ओवर मिल रहे हैं। हालांकि लास्ट मैच में इनको मिले डेथ ओवर, लेकिन एक ही विकेट मिल पाया डेथ ओवर में। मुझे पसंद है, विकेट भी निकालते हैं, रन भी कर लेते हैं, तो मैं लेकर ही चलता हूँ। कॉलिन एकरमैन एकमात्र ऐसे प्लेयर जो बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस रखते हैं खेलने का। If I am right ये भी साउथ अफ्रीकी बॉर्न है, तो समझना होगा आपको कि कॉलिन एकरमैन अच्छा करना चाहेंगे अपने देश के सामने जहां बॉर्न हुए थे। लेकिन आपको बता दूं कॉलिन एकरमैन का रिकॉर्ड बहुत ज़्यादा सॉलिड है दोस्तों in terms of T twenty cricket domestic league में। मैं मानता हूँ उनका रिसेंट फॉर्म अच्छा नहीं है, but he can score and left hander के सामने ओवर करते हैं। सो क्विंटन डिकॉक के सामने you can see Colin Ackermann bowling. उसके बाद मे बी इवन अगर मिलर खेल रहे हैं, पार्नल तो खेल ही रहे हैं, तो उनके सामने भी जरूरत पड़ी तो ओवर कर सकते हैं, ठीक है। फेलुक्वायो अभी नहीं खेल रहे तो मैं फेंकूंगा नहीं, उनको क्या करना है लेके, ठीक है। फेंकेंगे तो हम भी कार वाले बन जाएंगे ना। बाकी बॉलिंग की बात करते हैं दोस्तों। बॉलिंग में एनरिक नोटिया हैं, काफ़ी तगड़े फास्ट बॉलर, क्योंकि भाई बढ़िया आपको डेथ में बॉलिंग करते दिख रहे हैं, रेगुलर विकेट निकालते दिख रहे हैं, पेस मोस अच्छा है, लेकर ही चलना बेहतर है। Paul van Meekeren has been sensation for Netherlands की सबसे अच्छे बेस्ट बॉलर है, पॉइंट्स देख के अंदाज़ा लगा लो। साथ में इनको बल्लेबाजी चाहे नाइन डाउन मिले एट डाउन मिले, बट ये स्कोरिंग मार जाते हैं। इन्होंने एक दो मैच में मेरे को याद है अच्छी नॉक्स खेली और नॉट आउट गए हैं, ठीक है। बाकी एंगीडी हैं, प्लेयर बढ़िया हैं भाई, काफ़ी विकेट निकाल रहे हैं और मेरे को लगता है साउथ अफ्रीका फेवरेट है, तो शांति से एंगीडी को लिया, शांति से रबाडा को लिया, दोनों ही मुझे लगता है कि विकेट टेकर बॉलर है, चुपचाप रख लेंगे टीम में, लोग इनको लेना ले, हमें पता है विकेट टेकर है, ठीक है। रबाडा तो भाई आपको पता है आईपीएल में आप पर्पल कैप जीतते देख सकते हो इनको, या I think top नहीं तो सेकंड हाईएस्ट विकेट टेकर तो थे ही, पिछली आईपीएल की बात नहीं हो रही उससे पहले की, but has been great great for other franchises in world cricket. मुझे लगता है अपने देश के लिए भी बेस्ट बॉलर है, मैं ज़रूर रखूँगा। Then Tabrez Shamsi हैं, खेलते हैं तो ये हो गए, अदरवाइज केशव महाराज को मैं लेने का सोच रहा हूँ। इस मैच में मैंने रिस्क लेके पॉल वैन मेकरन को नहीं लिया, मैंने लिया है टॉम कूपर को, ठीक है। बेसिकली आपको सेफ जाना है तो आप क्या करोगे, पॉल वैन मेकरन को डाल लोगे, ठीक है। और ये कब करोगे, अगर नेदरलैंड की बॉलिंग आ गई फिर तो पॉल वैन मेकरन ले लेंगे हम, लेकिन उस केस में हम टॉम कूपर को नहीं लेंगे, फिर हम मार्करम को लेंगे। तो ये टॉस डिसाइड करेगा दोस्तों। इन शॉर्ट नेदरलैंड की अगर बॉलिंग आती है तो मेरी टीम में चेंज होगा, फिर उस केस में मैं क्या करूंगा, साउथ अफ्रीका का एक बॉलर कम करूंगा, महाराज की जगह मैं पॉल वैन मेकरन को ले सकता हूं, और उसके बाद मैं क्या करूंगा, टॉम कूपर को हटा के मैं यहाँ पे डाल लूंगा मार्करम, ठीक है। पीयूष भाई लास्ट मैच में महाराज नहीं खेले थे, शमजी खेले थे, जिसने मेरी फुल वीडियो देखी है मेरे हिसाब से यहाँ पे खेलेंगे महाराज, मैंने आपको लॉजिक बता दिया क्यों, ठीक है। सीवीसी मेरे जो रहेंगे दोस्तों, मैंने अपनी कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी यहाँ पे जो है थोड़ी सी सोची तो है अलग, बट हाँ अभी है तो है। कप्तानी मेरी डीकॉक पे है और वाइस कैप्टनसी मेरी रबाडा पे है। आप चाहो तो सेफ किसी और को भी वाइस कैप्टन दे सकते हो, जैसे बैस द लीड है, क्योंकि ये जर्मन ऑलराउंडर है। और ये मैं कब करूँगा, अगर नेदरलैंड की बॉलिंग हुई तो मैं वीसी कर दूंगा बैस द लीड है। तो मैंने समझा दिया आपको, आप अगर एक दो मिनट का फिर से रिकैप करके देखोगे आपको समझ आ जाएगा टॉस के साथ कैसे खेलना है। सुबह फाइव थर्टी पे मैच है, लेकिन मैं कवर करूंगा, कोशिश करें करूंगा पूरी कि आपके लिए एक्टिव रहूं उस टाइम पे, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि आप लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे और बेल आइकन प्रेस करके रखेंगे। नेक्स्ट वीडियो इंडिया के मैच का रहेगा। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जरूर जुड़ जाओ।